Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. 55 worksheet है बेटा 28 तारीख की। Electricity. Ohm's law, German physicist Simon George Ohm ने फाइंड आउट किया था relationship between current I flowing in a metallic wire and potential difference across its terminal, कि जो करंट फ्लो कर रहा है उसका पोटेंशियल डिफरेंस से क्या कोरिलेशन है। तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, नाइन्थ में हम पढ़ते हैं इस बात को। V is equal to I R, R होता है रेजिस्टेंस। ये सर्किट डायग्राम फिर आपको बना के दिखाया गया है और इधर वोल्ट मीटर और एमीटर दिखाया गया है फॉर करंट और पोटेंशियल डिफरेंस को मापने के लिए, राइट। जिसमें कि 1 2 2 3 4 ये एम्पियर में है और एक वोल्ट में वैल्यू है। Graph line represent the value of resistance of wire. Higher the angle between x axis and graph line तो रेजिस्टेंस उतना ही ज़्यादा है। Resistance, it is the property of conductor to resist the flow, कि एक कंडक्टर के अंदर वो प्रॉपर्टी जिससे वो रोकता है फ्लो ऑफ करंट को थ्रू इट, जिसकी एसआई यूनिट है ohm. R is constant for a given metallic wire at a given temperature, वो कांस्टेंट होता है। R is V by I या V is equal to I R. जैसे कि अगर पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो across the volt two ends 1 volt है और करंट 1 एम्पियर है तो रेजिस्टेंस क्या होगा, 1 ओम होगा। सिंपल सी वैल्यू है, राइट। और एक कंपोनेंट कई बार हम यूज़ करते हैं to regulate the current without changing voltage source, उसे वेरिएबल रेजिस्टेंस कहते हैं। और इलेक्ट्रिक सर्किट में रियोस्टेट का इस्तेमाल किया जाता है ऐसा करने के लिए, रेजिस्टेंस को चेंज करने के लिए। State Ohm's law and define the resistance. तो भाई दोनों बातें आपको बतानी है, ओम्स लॉ और रेजिस्टेंस। तो देखो ओम्स लॉ तो ये रहा और इसी में दूसरे सेगमेंट में आपको रेजिस्टेंस डिफाइन करना था तो वो ये रहा। दूसरा क्वेश्चन था use the above graph and table to calculate the resistance of wire. तो भाई उसने बोला कि जो ऊपर ग्राफ दिया गया है उसी से रेजिस्टेंस ऑफ वायर निकाल लें। तो मान लीजिए कि हमने इस पॉइंट पर निकालना है तो V is equal to क्या होगा, I R. तो R क्या होगा, V by I, यानी कि 4 बाई 1। तो कितना हो जाएगा रेजिस्टेंस, 4 वैल्यू आ जाएगी रेजिस्टेंस की। कितनी वैल्यू आ जाएगी, 4, right. If the resistance of iron is this and current is, find the voltage. तो सिंपल सा फॉर्मूला है V is equal to I R. तो R तो उसने दे रखा है 50 और I दे रखा है 3.2, तो कितना आ जाएगा V is equal to 50 into 3.2।
160 के करीब वैल्यू आ जाएगी ओम। सॉरी वोल्टेज है तो 160 यूनिट आ जाएगी volt. The potential difference between the two terminal between the terminals of electric heater, जो पोटेंशियल डिफरेंस है between the terminal of electric heater वो 60 वोल्ट का है। When it draws a current of 4 ampere, अगर 4 एम्पेयर करंट है तो 60 वोल्ट है, तो उसने बोला कि 120 वोल्ट का अगर डिफरेंस हो जाएगा तो करंट कितना हो जाएगा, तो डबल हो जाएगा 8 एम्पेयर। या तो ऐसे सोचेंगे हम या वैल्यू निकालेंगे, आइए देखते हैं। राइट भाई। और इसी को अगर आप फॉर्मूले से कैलकुलेट करना चाहो तो वो भी कर सकते हो कि वही same formula V is equal to I R. तो पहले उसने क्या दिया, V is equal to I R होता है, तो आर जो ओम्स बना होगा वो V बाई आई बना होगा, यानी साठ बटा चार, तो कितना आया वो 15, कितना आया 15 ओम का रेजिस्टेंस आया। फिर अब आपको करंट निकालना है पोटेंशियल डिफरेंस डबल होने पे, तो I is equal to V by R होगा इसी फॉर्मूले से, तो V 120 हो गया, नीचे आ गया जो रेजिस्टेंस है वो कितना है 15 है, तो कितना करंट होएगा देखो इसके और 8 ampere. So thank you so much for watching the video friends, please subscribe to our channel, keep supporting us.